Hello students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, Motivation या प्रेरणा के बारे में आपने कभी ना कभी जरूर सुना होगा। Motivation या प्रेरणा का मतलब है कि ऐसी कोई भी बात या ऐसी कोई भी चीज़ या ऐसे कोई भी कारक जो हमें लक्ष्य प्राप्ति के लिए या जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करें। तो प्रेरणा का एक स्वप्रेरणा भी होता है जो हमारे अंदर से उत्पन्न हो, या फिर कुछ बाह्य कारक भी हो सकते हैं। तो बच्चों, ये जो पूरा Motivation है या प्रेरणा है उसको मैं दो भागों में बांटता हूं। तो आइए, दोनों जो हैं, एक है पॉजिटिव Motivation और दूसरा है आपका निगेटिव Motivation. तो पॉजिटिव Motivation को बच्चों कहते हैं सकारात्मक प्रेरणा। तो आइए सकारात्मक प्रेरणा के अंतर्गत हम देख लेते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जो हमको Motivate करती हैं या फिर प्रेरणा या फिर Motivation प्रदान करती हैं आगे बढ़ने के लिए या फिर लक्ष्य प्राप्ति के लिए। तो बच्चों, जब भी हमारा पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो हम किन चीज़ों से Motivate होते हैं जो पॉजिटिव Motivation में आती हैं, वो है अच्छी नौकरी। हम अच्छी नौकरी पाएं, इसीलिए हमें अच्छी पढ़ाई करना है, अच्छे तरीके से पढ़ना है। हमें आगे चल कर के पैसा कमाना है, पैसा कमाना है तो मेहनत करनी पड़ेगी। तो आप स्वप्रेरित होते हैं या दूसरे के कहने से आप प्रेरित होते हैं। आपको समाज में प्रतिष्ठा पना, पानी है, प्रशंसा पानी है, लोग आपकी प्रशंसा करें, आपके माता-पिता को अच्छा कहें कि देखो फलाने के लड़का ने कितना अच्छा किया है। ये प्रशंसा पाने के लिए कई बार हम सकारात्मक रूप से प्रेरित होते हैं और पढ़ाई में मन लगाते हैं और आगे बढ़ते हैं। माता-पिता के सपनों को पूरा करने के लिए हमें खुद से लगता है, ऐसा हमारे अंदर से निकल के आता है कि हमारे माता-पिता का सपना है कि हमारा बेटा या बेटी आगे बढ़ें, जीवन में कुछ करके दिखाएं। इसीलिए हम स्वयं को क्या करते हैं, सकारात्मक रूप से प्रेरित करते हैं और उन सपनों को पूरा करने के लिए हम आगे बढ़ते हैं, पढ़ाई करते हैं, अच्छा काम करते हैं। तो और सबसे अंत में महत्वाकांक्षा है। महत्वाकांक्षा जीवन में कुछ अच्छा कर गुजरने की तमन्ना, वो जो महत्वाकांक्षा हमारे मन में बनी होती है वो भी हमको प्रेरित करती है आगे बढ़ने के लिए, सकारात्मक रूप से उसको प्रेरित करती है हमें। हो सकता है हमारे अंदर से आ रही हो या फिर हम कहीं से इसको Motivation के रूप में ले रहे हों। तो ये बच्चों कुछ सकारात्मक प्रेरणा के उदाहरण या कारक हैं जिसे हम पॉजिटिव Motivation कहेंगे। अब हम बात कर लेते हैं निगेटिव Motivation की। तो बच्चों आप देख पा रहे हैं कि हैं तो दोनों Motivation, यानी दोनों हमें कहीं ना कहीं प्रेरित करते हैं पढ़ाई करने के लिए। तो लेकिन एक सकारात्मक प्रेरणा है, एक नकारात्मक प्रेरणा। अब नकारात्मक प्रेरणा में कौन-कौन से घटक या कारक आते हैं? जैसे आप यदि प्रेरित होते हैं पढ़ाई लिखाई करने के लिए माता-पिता की डांट से, माता-पिता आप डांट रहे हैं कि चलो बैठ के पढ़ाई करो और आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप प्रेरित तो हुए, लेकिन वो जो प्रेरणा है वो नकारात्मक प्रेरणा में आएगी, लेकिन वो आपको आगे बढ़ने में हेल्प जरूर करेगी। शिक्षक की डांट हो सकती है, टीचर्स बार-बार डांट रहे हो, क्या बात है क्यों नहीं पढ़ रहे हो, सिलेबस क्यों नहीं कंप्लीट कर रहे हो, परीक्षाएँ नज़दीक है क्यों नहीं पढ़ रहे हो। प्रेरित होते हैं, हम किताब उठा के बैठ जाएं, पढ़ने लग जाएं, ये क्या हुआ, हम प्रेरित हुए कहीं ना कहीं से, लेकिन हम निगेटिव तरीके से प्रेरित हुए, यानी निगेटिव motivation हमको मिला डांट से, चाहे वो माता पिता की हो चाहे शिक्षक की। एक फेल या असफल होने का डर है, हमें भविष्य में कहीं हम फेल ना हो जाएं, ईयर बैक ना हो जाए, फिर से हमको उसी क्लास में फिर ना पढ़ना पड़ जाए। तो जो फेल होने या असफल होने का डर हमारे अंदर है, उसकी वजह से यदि हम प्रेरणा लेते हैं या प्रेरित होकर के पढ़ाई में अपना मन लगाते हैं तो उसको हम कहेंगे ये नकारात्मक प्रेरणा। इसी तरह से हमारे मन में हो सकता है डर हो कि समाज हंसेगा हम पे, लोग हंसेंगे, हमारे रिश्तेदार हंसेंगे, क्या कहेंगे कि देखो फलाने का लड़का फेल हो गया या फलाने का लड़का या लड़की नौकरी नहीं पा पाई। तो कहीं ना कहीं क्या होगा, हमें वो प्रेरित करेगा अच्छी पढ़ाई करने के लिए, मेहनत करने के लिए और जीवन में आगे बढ़ने के लिए। इसी तरह से बच्चों, मान मर्यादा, इज्जत और प्रतिष्ठा का डर जो मन में बन जाता है कि नहीं लोग क्या कहेंगे, हमारे दोस्त क्या कहेंगे, हंसेंगे, समाज में इज्जत कम हो जाएगी कि फलाने का लड़का फेल हो गया, इनका मान सम्मान नहीं रहा, आगे नौकरी नहीं कर पाया, वो ऐसे ही घूम रहा है बर्बाद, इनकी प्रतिष्ठा नहीं है, कोई कोई भी इनका नहीं निकल पाया बेटा या बेटी। तो वो कहीं ना कहीं हमें प्रेरित करते हैं कि नहीं, हमें अपनी इज्जत बनाना है, अपने माँ बाप का सम्मान प्रतिष्ठा बनाए रखना है। इसीलिए जब व्यक्ति प्रेरित होता है, कोई छात्र प्रेरित होता है पढ़ाई के लिए, तो भी वो किस में आएगा, नकारात्मक प्रेरणा में। और या फिर कई बार घर वाले धमकी देते हैं, आपको भय दिखाते हैं कि फेल हो जाना तो दोबारा घर में कदम ना रखना। पिताजी कई बार ऐसा कह देते हैं, या लड़की से किसी अपने कह दिया कि फेल हो जाओगी तो तुम्हारी इसी साल शादी कर दूंगा और इसी जगह शादी करूंगा जहां पर जाओ गांव में जाकर के गोबर उठाओगी। तो लड़की या लड़का डर जाते हैं कि यार घर जाना है तो माँ बाप कहेंगे रिजल्ट दिखाओ, रिजल्ट अच्छा नहीं आया तो कह रहे हैं घर मत आओ। इस तरह से भी कई बार डराते हैं या कई बार कहते हैं तुम्हारी पिटाई कर देंगे। वैसे ये सब गलत है, लेकिन एक तरीके से डर या भय आपको दिखाया जा रहा है, आपको पढ़ाई के प्रति प्रेरित किया जा रहा है, पढ़ने के लिए, जीवन में आगे बढ़ने के लिए। तो है वो प्रेरणा, लेकिन वो किस कैटेगरी में आएंगे बच्चों, नकारात्मक प्रेरणा में। इसीलिए बच्चों मैं कहता हूं जीवन में आपको सौ प्रेरणा लेनी है। अब प्रेरणा आप किसी भी कारण से ले रहे हो, चाहे सकारात्मक प्रेरणा या नकारात्मक प्रेरणा, आपको जीवन में आगे बढ़ना है, प्रेरणा जरूर लेनी है। बिना प्रेरणा के कोई जीवन में व्यक्ति अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाता है। कोई ना कोई उसके पीछे कारण जरूर होता है। कारण फिर मैं बता रहा हूं, सकारात्मक प्रेरणा हो सकती है या फिर नकारात्मक। तो किस्मत को और दूसरों को कोसना क्यों, जब सपने हमारे हैं तो उसके लिए जी तोड़ कोशिश भी हमारी ही होनी चाहिए। Motivation का कारण कुछ भी हो, चाहे सकारात्मक चाहे नकारात्मक, लेकिन कोशिश आपको करनी पड़ेगी। मोटि-, Motivate होकर के प्रयास बच्चों आपको ही करना पड़ेगा। अंत में फिर मैं आपको कहूँगा, दो लाइनें किसी शायर की बहुत अच्छी हैं कि उठाना खुद ही पड़ता है थका टूटा बदन अपना, जब तक सांसें चलती हैं कंधा कोई नहीं देता। तो बच्चों इन्हीं सब कामनाओं के साथ, आपकी मंगल कामनाओं के साथ कि आप Motivate होंगे, प्रेरणा स्वयं से या फिर आपको कोई बाहर से यदि प्रेरणा दे रहा है, कोई आपके लिए भले के लिए कोई कुछ कह रहा है, चाहे वो टीचर हो चाहे माता पिता हो, तो उस प्रेरणा को लेकर के जीवन में कुछ कर गुजरने की तमन्ना को लेकर आपको आगे बढ़ना है। पढ़ाई में मन लगाइए, सामान्य दिनों में खूब मेहनत करिए, परीक्षाओं के समय और जी जान लगा करके मेहनत करिए। आपका जो लक्ष्य है उस लक्ष्य प्राप्ति की ओर बढ़ते जाइए। अच्छी नौकरी आपको मिल सके, समाज में मान मान सम्मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ोतरी हो और आप लाइफ में आगे चल करके तरक्की करें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपको वीडियो तो मैं समाप्त करने जा रहा हूं, लेकिन मैं फिर कहूंगा कि ईमानदारी से ज़रूर बताइए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके कि आप किस तरीके की प्रेरणा से प्रेरित होते हैं। आप पॉजिटिव जो आपका प्रेरणा motivation है या फिर निगेटिव motivation, बिल्कुल ईमानदारी से आपको बताना है। प्रेरित आप दोनों तरह से हो सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप किससे प्रेरित होते हैं और किस वजह से आप पढ़ाई कर रहे हैं इसको ज़रूर बताइएगा। तो सकारात्मक प्रेरणा है या नकारात्मक, इसको कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर आप कमेंट्स बॉक्स में लिख करके बताइएगा। तो आज के लिए इतना काफ़ी है बच्चों। Thank you very much. आप सभी का दिन शुभ हो।